हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? I hope you all are so well due to blessing of your parents and elders. Today we are going to discuss about जो हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है ना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ना, जिसमें चार ऑप्शन दिए जाते हैं, उस क्वेश्चन पे हम करेंगे आज। डिटेल वाइज करेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। वीडियो को पेशेंस के साथ देखो। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करो, कमेंट करो, यहाँ पर आप लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इस तरह का वीडियो आप तक तुरंत आ जाए। और कमेंट करो, तीन चीज़ करो, लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट, ये तीनों चीज़ करो, ज़रूरी है। इस अगर आप करोगे तो इसमें आपका बेनिफिट रहेगा। आप जिस टॉपिक पर वीडियो बोलोगे उस टॉपिक पर मैं बनाऊंगा, ठीक है। इसलिए ये तीन काम ज़रूर करना। हमारा क्वेश्चन नंबर वन क्या है? The value of this expression is given. तो देखो इस एक्सप्रेशन को सॉल्व कैसे करना। यहाँ पर देखो two minus three, two minus three, यानी टू माइनस थ्री यानी माइनस वन। अब minus one to the power three तो माइनस वन, माइनस और minus plus one, two plus three, यहाँ पर कितना हो गया फाइव। अब five to the power three कितना हो गया वन टू फाइव। तो हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर 2 पर बात करा जाए तो क्या दिया है, two fifty six raise to the power zero point one six into two fifty six raise to the power zero point zero zero nine. तो देखो इसको हमने सॉल्व किया आपके सामने, देखो कैसे सॉल्व किया है, चलो देखते हैं। पहले तो हमने 256 को तोड़ दिया, यहाँ पर इसका एलसीएम लेकर आप इसको तोड़ सकते हैं। हमने यहाँ पर 4 के टर्म में तोड़ा, ठीक है। तो आप इसको अब क्या करोगे, यहाँ पर 256 को जब आप एलसीएम लेकर तोड़ोगे तो चार को चार आएगा, ठीक है। अब इसको पॉइंट उड़ाएंगे तो सोलह बाई हंड्रेड, बिल्कुल सेम यहाँ पर भी 4 पे पावर 4। अब ये मल्टीप्लाई में रिलेशन है तो फोर इंटू सोलह बाई पच्चीस, चार इंटू नौ by hundred, sorry four into सोलह बाई हंड्रेड और चार पर पावर चार गुना नाइन बाई हंड्रेड। काट कूट के ये आ गया four by four raise to the power sixteen by twenty five और into four to the power nine by twenty five, ठीक है। तो यहाँ पर आप कंफ्यूजन मत होना कि एक बार बोलते हैं raise to the power five, देखो raise to the power five भी पढ़ सकते हैं, two to the power five भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब बेस सेम है तो पावर जुड़ गया, तो इसका आंसर हो गया 4। तो ये ऑप्शन इसका ए है, 2 का ए। ऑप्शन थर्ड में देखा जाए तो third, if ten to the power two y बराबर twenty five then ten to the power minus y equal किसके बराबर है। देखो अगर ten to the power two y बराबर ट्वेंटी फाइव है तो इतना बराबर क्या होगा व्हाट। तो देखो सिंपली समझो स्टूडेंट, यहाँ पर आपका ten to the power two y बराबर ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं two ten to the power y इस पूरे का होल स्क्वायर, ताकि ये मल्टीप्लाई में जाएगा तो वही चीज़ आ जाएगा। उसके बाद ये स्क्वायर था तो इसमें रूट चढ़ गया, तो अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट फाइव होता है, तो ten to the power y का वैल्यू फाइव आ गया। लेकिन हमको निकालना था ten to the power minus y का वैल्यू, तो मेरे को पता था I know we can write ten to the power minus y equal to one by ten to the power y. ये पॉजिटिव ऊपर जाता है तो नेगेटिव हो जाता है, नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलना है तो उसी का रेसिप्रोकल यहाँ पर लिख देना है। तो यहाँ पर ten to the power y का वैल्यू ऑलरेडी पता था 5, तो वन बाई फाइव इसका आंसर हो गया। तो ऑप्शन इसका जो होगा option D will be answer. Okay, तो option D will answer. Okay student, आपका क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, the value of x minus y to the power x minus y when x equal to 2 and y बराबर माइनस टू इज। तो देखो इस एक्सप्रेशन का क्या वैल्यू होगा जब x बराबर 2 है और y बराबर माइनस टू है। तो आपको कुछ नहीं करना है, x के जगह यहाँ पर 2 डालना है, y के जगह माइनस टू डालना है। बहुत आसान है, आराम से आप देख सकते हैं यहाँ पर जब हमने सॉल्व किया तो माइनस फोर्टीन आ गया, तो इसका आंसर हो गया option D. Question number 4 is completed. Okay student, आपका जो क्वेश्चन नंबर 5 है यहाँ पर आपको दिखा, दिखा रहे नहीं है, हम दिखाएंगे आपको क्या कह रहा है वो बता देते हैं। क्या कह रहा है चलो देखते हैं। कह रहा है the product of the square root of x with the cube root of x is क्या होगा। आपको root x into cube root of x का प्रोडक्ट देखा हमने यहाँ पर x to the power five by six, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं एक्स टू दी पावर यानी six root of x to the power 5। तो ये आपका हो गया आंसर, क्या हो गया six root, uh, six root two, uh, six root of, uh, six, six root of the fifth power of x. तो ये हमारा इसका आंसर हो गया। ऑप्शन ये कितना हो गया आपका, ऑप्शन बी हो गया, 5 का बी। ओके, ये कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर जो 6 है आप खुद से सॉल्व कर लेना। क्वेश्चन नंबर 7 में कह रहा था seventh root of x divided by eight root of x is, तो ये जो दिया है वो लिख लिया हमने, इसको ऊपर लेके गए तो माइनस हो गया। अब सॉल्व किया तो x to the power one by fifty six हो, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, तो ये हमारा आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 7, अ, का जो हमारा ए बी सी डी जो भी ऑप्शन दिया है तो ये इसका आंसर है, ये ऑप्शन करेक्ट है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 8 पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में कह रहा है कि द स्क्वायर रूट ऑफ चौंसठ divided by the cube root of चौंसठ, तो क्या होगा। तो देखो स्क्वायर रूट ऑफ चौंसठ क्यूब रूट ऑफ चौंसठ, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 2। ओके, ये भी आपका क्लियर हो गया। तो देखो 64 को लिख सकते हैं 64 पे पावर वन बाई थ्री, तो हम लिख सकते हैं 64 को 4 पे पावर थ्री, थ्री गुना वन बाई थ्री, थ्री कैंसिल हो गया, तो नीचे 4 और, अ, स्क्वायर रूट ऑफ चौंसठ 8 होता है, तो इसका आंसर हो गया 2। ठीक है स्टूडेंट, आपका कुछ हो क्वेश्चन नंबर 9 है, which of the following is not equal to. अब देखो जो इसके इक्वल है उसको आंसर नहीं लगाना, जो इसके इक्वल नहीं है, ठीक है। तो जो, अ, आपका करेक्ट आंसर है पहले वो देख लो क्या है। तो फाइव टू दी पावर सिक्स, अब one by five into one by six यानी माइनस वन बाई थर्टी। अभी जब ये निगेटिव को पॉजिटिव बनाएंगे तो इसका अंदर वाले पार्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी six by five to the power one by thirty. तो ये सही आंसर है, बाकी इसके अलावा जो आंसर है वो गलत है। तो which of the following is not equal to, तो ये तो इसके इक्वल हो गया, अब कौन सा नहीं है वो आप करेक्ट कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 के बाद हम क्वेश्चन नंबर 10 पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 कहता है कि when x, uh, when, uh, simplified is equal to, अब देखो x to the power minus one plus y to the power minus one, इस पूरे पर पावर माइनस वन है, जिसको सॉल्व करने के बाद इसका आंसर जो आएगा x y divided by x plus y, तो ये इसका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम 11 पर बात करें तो question number 11 you can solve yourself. Question number, uh, 12 पर बात करें तो क्या कह रहा है कि if 0 is greater than y एंड वाई क्या है हमारा आपका एक्स से छोटा, y is less than x. Zero जो है, सॉरी यहाँ पर हमने थोड़ा सा रॉन्ग पढ़ा है, जीरो क्या है आपका, zero is less than y and y क्या है लेस देन एक्स, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, कौन सा, देखो root x minus root y बराबर root under root x minus y, ये पॉसिबल नहीं है। तो इसका एक्चुअली करेक्ट आंसर ये है अंडर रूट एक्स वाई, इसको under root x into under root y लिख सकते हैं आप। तो ट्वेल्व का D is right answer. Okay, question number thirteen, if x is a any positive real number, x आपको कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर हो, यानी कोई भी रियल नंबर हो लेकिन वो पॉजिटिव होना चाहिए। कौन सा रियल नंबर है उससे मतलब नहीं, लेकिन पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब ये है। तो यहाँ पर आपका एक्स स्क्वायर बराबर टू है तो एक्स क्यूब बराबर क्या होगा, देखो एक्स स्क्वायर बराबर टू है तो एक्स बराबर अंडर रूट टू। अब आप सोच रहे होंगे सर यहाँ पर प्लस माइनस दोनों क्यों नहीं लिए, तो हमने बोला है यहाँ पर ऑलरेडी बोल दिया कि एक्स पॉजिटिव रियल नंबर है तो यहाँ पर पॉजिटिव नंबर लेंगे। एक्स क्यूब बराबर क्या होगा, एक्स की जगह रूट टू डाल दो, रूट टू का क्यूब हो गया तो टू रूट टू हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आते हैं, क्या कह रहा है two to the power three इस पूरे पर पावर टू बराबर four x to the power x. तो यहाँ पर हो गया टू पे पावर सिक्स, ये टू के फॉर्म में था तो इसको भी टू के फॉर्म में लिखा हमने, तो अब कंपेयरिंग किया तो एक्स का वैल्यू थ्री आ गया। उसके बाद यहाँ पर आ, यहाँ पर क्या कह रहा है आपको, x to the power three का वैल्यू क्या होगा। अब देखो x to the power three है तो यानी x to the power three यानी थ्री टू दी पावर, यहाँ पर एक्चुअली आपको बता दें एक बार हम देख लेते हैं question number thirteen, sorry question number fourteen है ये। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में three to the power x का वैल्यू क्या होगा, तो three to the power x का वैल्यू एक्स की जगह थ्री डालना है तो सत्ताईस इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, question number fourteen. Question number fifteen आप बना लेना। क्वेश्चन नंबर हम सिक्सटीन पर बात कर रहे हैं तो हमारा क्या दिया है, if x by x to the power one point five बराबर eight x to the power minus one, eight x to the power minus one and x का जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन जीरो, जीरो से बड़ा है, तो आपको एक्स का वैल्यू निकालना है। ये एक्सप्रेशन दिया हुआ है, आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पर एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, इसको इससे आप बस कुछ नहीं करना, ये डिवाइड में था इंटू में, इसको इसी साइड रहने दो, ये डिवाइड में था इंटू में चला गया तो एक्स स्क्वायर बाई इतना बचा बराबर एट। अब ये ऊपर जाएगा तो ये माइनस में फॉर्म में आएगा, तो यहाँ पर हो गया x to the power zero point five, तो यहाँ पर 0.5 मतलब x to the power one by two. अब ये इधर आ गया तो इसका रिसिप्रोकल हो जाएगा यानी एट का स्क्वायर, तो चौंसठ हो गया, एक्स का वैल्यू चौंसठ आ गया। ठीक है, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। करेक्ट। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर बात करेंगे। जी बराबर इतना दिया हुआ ये expression, what is the value of what is the value of g when t बराबर चौंसठ, तो टी की जगह चौंसठ डाल दिया। सॉल्व करने के बाद टी जो जी बराबर आया वो थर्टी थ्री बाई टू आया जब टी का वैल्यू चौंसठ हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन में x to the power minus two बराबर चौंसठ, then x to the power one by three plus x to the power zero बराबर वाट, तो x to the power minus two बराबर चौंसठ, तो ये इस साइड आएगा तो इसका रिसिप्रोकल हो जाएगा। अब इसको नेगेटिव को पॉजिटिव में बदला, फिर उसके बाद चौंसठ पे पावर वन बाई टू, तो आप चौंसठ पे वन बाई टू किसका मान होता है, रूट का मान तो होता है। इसका ये मतलब हुआ कि अंडर रूट सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट एट हो गया, तो एक्स का वैल्यू वन बाई एट आ गया। अब यहाँ पर एक्स की जगह वन बाई एट डाल दिया हमने।
यहाँ पर इस पर पावर वन बाई थ्री हो गया, वन बाई एट को लिख सकते हैं वन बाई टू पर पूरे पर पावर थ्री। अब इस पर पावर वन बाई थ्री था, ये रिलेशन क्या है, इंटू का रिलेशन, तो one by two plus one three by two answer हो गया, ठीक है। Question number eighteen is completed. Student question number ये हमारा नाइनटीन है, four to the power x minus four to the power x minus one बराबर twenty four, twenty four. We have to prove two, we have to find two x, उस पूरे पर पावर एक्स इसका वैल्यू निकालना है। तो हमने ये एक्सप्रेशन लिख दिया, उसके बाद हमने ऐसे लिख देना है। उसके बाद फोर टू दी एक्स को ए मान लेना, तो ए माइनस आपका four a into four to the power minus one. तो अब इसको नीचे भेजते हैं तो a minus a to the a divided by four बराबर चौबीस। तो ये हो गया हमारा four a minus a divided by चार। यहाँ पर ये four to the power minus one था तो इधर आया तो ये four to the power plus one हो गया, यानी पॉजिटिव हो गया। वन छुपा हुआ रहता है इसलिए लिखते नहीं है। अब हमारा आगे हमने सॉल्व किया तो थ्री ए बराबर चौबीस चौके छियानवे, यहाँ पर थ्री से काट दिया हमने एट बार में, तो ए का वैल्यू बत्तीस आ गया। ए का वैल्यू ऑलरेडी मेरे को पता था four to the power x, तो यहाँ पर एक्स का जो वैल्यू निकला वो कंपेयरिंग द एक्सपोनेंट, तो एक्स का वैल्यू फाइव बाई टू निकला। अब एक्स के जगह यहाँ पर फाइव बाई टू डाला तो कुल मिलाकर यहाँ पर कितना है फाइव टू दी पावर फाइव है, तो अलग अलग किया, एक बार five to the power two लिया क्योंकि हमको पता था कि वन बाई टू है तो किसी तरह कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर five to the power three है तो यहाँ पर फाइव अंडर रूट हो गया वन टू फाइव, तो कहीं ना कहीं आ, इसको लिख सकते हैं पाँच गुना पाँच गुना पाँच, यानी पच्चीस का स्क्वायर रूट फाइव गुना फाइव आपका पेयर में तो एक निकल गया, तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव अंडर रूट फाइव हो गया, ठीक है। Question number nineteen is completed. Question number thirteen में आपको ये दिया हुआ है, ठीक है, आपको इसका वैल्यू फाइंड करना है। तो टू फिफ्टी सिक्स पे पावर दिया minus four to the power minus three by two, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं minus two to the power two into minus three by two, two two cancel हो गया, यहाँ पर टू पर पावर माइनस थ्री। अब इसको नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलना है तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया वन बाई माइनस एट। अब इसको हमने यहाँ पर टू फिफ्टी सिक्स को तोड़ा है तो लिख सकते हैं फोर टू दी पावर फोर। तो इसको सॉल्व करने के बाद हमारा आ गया four to the power minus one by two. तो देखो माइनस वन बाई टू आ गया। अब जब आप इसको नीचे भेजोगे ना तो one by four to the power one by two हो जाएगा। अब वन बाई टू का वैल्यू रूट का वैल्यू होता है, तो रूट फोर का वैल्यू आपका टू हो गया, तो वन बाई टू इसका आंसर हो गया। Question number twenty three is completed. Student we will talk about question number twenty five. If A B C are positive real number तो we have to find this expression. Okay, तो a to the power minus one. अब देखो ए बी सी यहाँ पर पॉजिटिव रियल नंबर बता दिया गया है, इतना एक्सप्रेशन दिया है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं a to the power minus one है तो इसको वन बाई ए लिख सकते हैं, one by a into b यानी b by a, b one by b into c one है सी बाई बी। तो इस एक्सप्रेशन अब इस रूट के अंदर था तो सब एक बड़ा रूट दे दिया हमने और रूट के अंदर सारा ये एक्सप्रेशन लिख दिया। अब आपको पता है कि अलग अलग करेंगे तो फिर इसी फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करने के बाद वन आ गया, तो रूट वन का वैल्यू वन होता है, तो ये हमारा आंसर हो गया। Question number twenty five is completed. Question number twenty six you can solve, seven भी सॉल्व।
Twenty seven. Question number twenty eight ये दिया हुआ है, डिवाइडेड बाई इतना, तो ये इतना हो गया। उसके बाद ये ऊपर गया तो पॉजिटिव में चला गया। उसके बाद हमने सॉल्व किया तो एट को लिख सकते हैं two to the power three multiply with हो गया माइनस फोर बाई थ्री से कैंसिल, टू पे power minus four into two पे पावर टू, यानी बेस से में पावर जुड़ जाएगा तो टू पर पावर माइनस टू हो गया। अब देखो यहाँ पर टू पर पावर माइनस टू यानी वन बाई टू पर पावर टू, वन बाई फोर का स्क्वायर रूट यानी वन बाई टू आंसर हो गया। Question number twenty eight is completed. आ, बाकी आप क्वेश्चन बना लेना। हम यहाँ पर ट्वेंटी थर्टी थ्री की बात करते हैं। If a m n are positive integer, तो यहाँ पर इज इक्वल टू, तो यहाँ पर देखो एन एथ रूट ऑफ ए है तो a to the power one by n. फिर उसके बाद क्या है, एम एथ रूट है ना, m th root of n th root of a, तो यहाँ पर इसको ऐसे लिख सकते हैं one by a, one by m sorry. उसके बाद यहाँ पर इंटू एम एन, तो ये इसके साथ इंटू ये आपका पूरे पर पावर एम एन है। अब ये इनके बीच रिलेशन है इंटू का, तो one by m n into m n, तो ऑप्शन जो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा option A, not A O, इसका आंसर है ए। अब देख लो ना किस ऑप्शन में दिया हुआ है ए, तो इसका क्या आंसर है, थर्टी थ्री का आंसर ए है। स्टूडेंट ये हमारा थर्टी फाइव क्वेश्चन है, इफ़ एक्स बराबर टू वाई बराबर फोर, तो इसका वैल्यू आपको फाइंड करना है। यहाँ पर देखो, हाँ आप चाहो तो डायरेक्टली पुट कर सकते हैं यहाँ पर, तो हमने यहाँ पर डायरेक्टली नहीं पुट किया है इसको और इसको सेम करने का कोशिश किया। तो y बाई एक्स को जब x बाई वाई लिख देंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं, एक माइनस बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पर माइनस वाई प्लस एक्स हो गया तो एक्स माइनस वाई हो गया, ये इस अंदर वाले सेम हो गया, तो इसको आप जोड़ सकते हैं। तो two times x by y इस पूरे पर पावर एक्स माइनस वाई, तो एक्स की जगह two, two by four, two minus four minus two, one by two. अब इसको अगर आप पॉजिटिव में करना है तो टू बाई वन हो जाएगा, यानी टू पर पावर टू, यानी टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट आंसर हो गया। Question number thirty five is completed. Thirty से एट की बात करते हैं। यहाँ पर देखो थर्टी एट में थोड़ा मिस्टेक है, वहाँ पर कुछ और लिखा हुआ था, वन फोर्टी माइनस टू नाइन लिखा हुआ था, लेकिन यहाँ actually one forty minus one nine है। तो इसको सॉल्व करें हम तो इसका आंसर आ गया चार हंड्रेड, फोर हंड्रेड। तो ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। I hope आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो का अपडेट आप तक जल्द पहुँच सके। Thanks for watching this video.